सूपर्स्टार्स सल्मान खान की फिल्म भारत सिनिमा घरों में रिलीज हो गई है फिल्म में सल्मान खान के पिता का रोल जाकी श्रॉफ ने भा रही है जाकी श्रॉफ रियल लाइफ में भी सल्मान को अपने बेटे की तरह मानते हैं हाल ही में दिये एक इंटर्व्यू में जाकी श्रॉफ ने बताया कि सल्मान खान उनके लिए किस तरह खास है जाकी श्रॉफ ने कहा कि सल्मान उनके बेटे जैसे हैं इसलिए वो अक्सर सल्मान के लिए प्रोड्यूसर से काम मांगते थे जाकी ने कहा कि साल 1988 में आई फिल्म फलक के समय उन्होंने सलमान की कुछ तस्वीरें खीची थी और वो इन तस्वीरों को अपनी जेब में रख कर घूमते थे जाकी श्रॉफ सलमान की तस्वीरें प्रोड्यूसर्स को दिखाते थे और उन्हें फिल्मों में कास्ट करने के लिए कहते थे उन्होंने ये भी बताया कि उस समय सलमान खान को फिल्मों में लेने के लिए उन्होंने कई फिल्म प्रोड्यूसर्स से संपर्ग भी किया था जाकी ने कहा मैं जानता था कि ये बच्चा एक दिन स्टार बनेगा अब जाकी अपने उसी बच्चे के पिता की भूमिका निभा रहे हैं जाकी ने ये भी बताया कि एक समय पर सल्मान उनके बहुत बड़े फैन थे वो जाकी की जीन्स और बूट्स काफी पसंद करते थे साल की सबसे बड़ी ओपनिंग फिल्म बन सकती है दर्शक इसे पसंद कर रही है फिल्म में कट्रीना कैफ सल्मान के साथ रोमान्स करती नज़राएंगी इसके अलावा तबू, नोरा फतेही और दिशा पतानी भी फिल्म में एहम रोल में है अभी विडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सबस्क्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई-बाई